हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा बॉर्डर डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको ये बॉर्डर डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये कैसे बनाया गया है। इसे आप बच्चों के sweater, gents sweater, ladies cardigan, jacket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये बॉर्डर बहुत ही सुंदर लगता है। इसे आप बच्चों के sweater, जेंट्स sweater में पूरे प्रोजेक्ट पर भी अप्लाई कर सकती हैं। इस डिज़ाइन से आप जेंट्स कैप भी बना सकती हैं। जेंट्स कैप की लुक भी इस डिज़ाइन से बहुत ही सुंदर आएगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तीन के मल्टीपल फंदे लेने होंगे। इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना होता है। तीन के मल्टीपल देखिए, आप पहले तीन फंदे गिन लीजिए, फिर से तीन, फिर से तीन, फिर से तीन, इस तरह से करते हुए लास्ट में भी आपके तीन ही फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और दो सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 21 फंदे, तीन तीन के मल्टीपल किए हैं, इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लिया है। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई है। डिजाइन की ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिए। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे करेंगे। ये वाले जो दो फंदे हैं, इन दोनों फंदे में पीछे की साइड से इस तरह से सिलाई लेंगे और दो फंदे का एक फंदा इस तरह से सीधा बना देंगे। अब ये फंदे हमें सिलाई से उतारने नहीं हैं। अब इसका ये जो पहले वाला फंदा है, इसमें फिर से बैक साइड से ऐसे सिलाई लेंगे और इसको सीधा बना देंगे। तो ये देखिए, दो फंदे में से वापस हमारे दो फंदे बन गए हैं और इसको अब हम सिलाई से उतार देंगे। ये एक फंदा स्टिच का छोड़कर ये जो हमने तीन फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो फिर से देख लीजिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और दो फंदे में पीछे की साइड से ऐसे सिलाई लेंगे और एक फंदा सीधा बना देंगे। अब फंदे सिलाई से उतारने नहीं हैं। जो इसका पहला फंदा है, इसमें बैक साइड से दोबारा से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बना देंगे और सिलाई से दोनों को उतार देंगे। यही तीन फंदे का डिजाइन फिर से रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे में एक साथ सिलाई लेंगे और दो का एक फंदा सीधा बना देंगे।
अब ये फंदे सिलाई से उतारने नहीं हैं। ये जो इसका पहला फंदा है, बैक साइड से दोबारा से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बना देंगे। तो दो फंदे में से वापस दो फंदे हो गए और इनको उतार देंगे। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे और दो फंदे एक साथ लेंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब ये जो दो हैं इसके पहले वाले फंदे में फिर से बैक साइड से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए दो फंदे में से हमारे वापस दो फंदे बन गए हैं और ये वाले दो सिलाई से उतार देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे लेंगे और बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा इस तरह से सीधा बना देंगे। धागा आपका पीछे ही रहे। इन दो में से जो पहला फंदा है इसमें ऐसे सिलाई लेंगे और इसे सीधा बना देंगे और दोनों फंदे सिलाई से उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे एक साथ लेंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो में से एक फंदा इस तरह से सीधा बना देंगे। और ये जो दो फंदे हैं इनको सिलाई से उतारना नहीं है, इसके पहले वाले फंदे में दोबारा से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बना देंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, ये दोनों आप उल्टे बना दीजिए क्योंकि एक फंदा ये डिजाइन के लिए है और एक फंदा इसका स्टिच है। पहली सिलाई इसकी कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि दूसरी सिलाई में डिजाइन को कैसे कंप्लीट करना है। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। यहाँ से अब हमारा डिजाइन बनेगा। धागा पीछे करेंगे, ये देखिए एक और ये वाला, ये वाला जो फंदा है इसमें आप इसकी बैक साइड से ही सिलाई डाल लीजिए और इसको सीधा बुन दीजिए। तो दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी तरफ ले आइए और इस एक फंदे को ऐसे स्लिप कर दीजिए। ये जो स्टिच है इसे छोड़कर ये जो हमने तीन फंदे का डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करना है। धागे को पीछे ले जाएंगे और दो फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे, एक और इस वाले में ऐसे लेंगे दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे और डिजाइन को रिपीट करना है, एक और ये दो फंदे सीधे और इसे ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे, ये देखिएगा ये हमने इसके फंदे जो है इस फंदे को स्लिप करने से पहले ही धागे को अपनी तरफ करना है और फिर इसको स्लिप करना है। अब धागा पीछे जाएगा और ये देखिए एक और ये वाला दो, दो फंदे सीधे बनाने के बाद फिर हम धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इसे स्लिप कर देंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे, एक और ये वाला दो फंदे सीधे। धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और इसे स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये वाला जो फंदा है इसको हम स्लिप कर देंगे। और लास्ट में देखिए दो फंदे बचे हैं, धागे को पीछे करेंगे, ये एक फंदा सीधा बना देंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो दो सिलाइयाँ इस बॉर्डर डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। यही दो दो सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करनी है। तो चलिए नेक्स्ट बार एक बार फिर से बता देती हूँ कि कैसे बनाना है। ये देखिए एक फंदा ये स्टिच है, इसे उल्टा बनाएँगे। यहाँ से डिजाइन को रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये वाले जो दो फंदे हैं इन दो फंदे में बैक साइड से ऐसे सिलाई लेंगे और दो का पहले एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर इसको उतारेंगे नहीं। ये जो इसका फर्स्ट वाला फंदा है इसमें पीछे से सिलाई डाल के फिर से इसको सीधा बनाएँगे और उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे में पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक फंदा सीधा बनाएँगे, उतारेंगे नहीं। इसके पहले फंदे में पीछे से सिलाई लेंगे और एक बार फिर से सीधा फंदा बनाएँगे और इसको उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे में पीछे की साइड से सिलाई लेंगे और दो का एक कर देंगे। जो इसका पहला फंदा है इसमें फिर से पीछे से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बुन देंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर डिजाइन को रिपीट करना है, एक उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे में पीछे की साइड से सिलाई लेंगे और दो का एक कर देंगे। इसके पहले फंदे में दोबारा से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बुन देंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और दो फंदे में पीछे की साइड से सिलाई लेंगे और दो का एक कर देंगे। फंदे उतारने नहीं हैं, पहले फंदे में दोबारा से सिलाई लेंगे और इसको सीधा बुन देंगे। फिर एक उल्टा, फिर धागा पीछे और दो फंदे में एक साथ बैक साइड से सिलाई लेंगे और दो का एक करेंगे। फंदे उतारने नहीं हैं, पहले फंदे में फिर से सिलाई लेंगे और दो का एक कर देंगे और लास्ट के दो फंदे इसके उल्टे हो जाएँगे। इस तरह से ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। उल्टी साइड से भी बता देती हूँ, उल्टी साइड पर वही करना है। देखिए पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए, यहाँ से डिजाइन रिपीट हो जाएगा। दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और इस एक फंदे को ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे और दो फंदे ये सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इसे एक फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे। और ये वाला जो फंदा है इसमें बैक साइड से ही सिलाई डालकर सीधा बनाइए। फिर इसे धागा अपनी तरफ़ करके स्लिप कर देंगे, धागे को पीछे करेंगे और दो सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे और इसे स्लिप करेंगे। फिर धागा पीछे और दो फंदे ये सीधे। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा स्लिप कर देंगे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे। और लास्ट में देखिए इस फंदे को ऐसे स्लिप किया, धागा पीछे, ये एक सीधा और एस स्टिच को उल्टा बुन देंगे। दो बार मैंने इसकी सिलाइयाँ रिपीट करके बताई हैं। यही दो दो सिलाइयाँ आप आगे आगे रिपीट करते जाएँगी तो ये देखिए आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.